चन्दीगण से बड़ी ख़बर चन्दीगण में हरियाणा कैबिनेट की आज बैठक होने वाली है CM मनहलाल के दिशिता में बैठक का आईजन किया जोएगा बड़ी ख़बर बड़ी अपडेट तो फैर तीन बजे होगी कैबिनेट की ये एहम बैठक हरियाणा सचीवाले में होगी एहम बैठक तो इस वक्त की बड़ी ख़बर हरियाणा कैबिनेट की एहम बैठक बैठक में नई एक्साइस पॉलिसी को मनजूरी भी मिल सकती है बैठक में करीब 14 से 15 एजंडे होंगे जिन पर मन्थन किया जा सकता और कई एहम फैसलों पर भी मोहर लगने की संभावना जयताई ज़ा रही है चन्रीगर्व से बड़ी ख़बर हरियाणा कैबिनेट की आज एहम बैठक है सीएम मनहलाल इस बैठक की अदिश्टा करेंगे दोफेर तीन बज़े का वक्त है जब कैबिनेट की मीटिंग उलाए गई है हरियाणा सचीवाले में एहम बैठक का आयज़न किया ज़ूएगा कई बड़े मुद्दोपार इस पर चर्चा होने की संभावना है और इसी खबार पर जारा जानकारी के लिए हमारे संबादाता रवी जोड़ चुके है रवी चंदीगर में हरियाणा कैबिनेट की मीटिंग बुलाई गई है किन-किन मुद्दों पर इसमें चर्चा होने की संभावना है रवी बिलकुल लूपर देखे हरियाणा मंद्री मिडिल के आज एहम बैठक होने जा रही है दोपेर तीन बजे मुख्य मंद्दी मनहुर लाल के प्रिशा में हरियाणा साथी वाला की चौसी मंद्दी पर इस बैठक होगी और इस बैठक में कई एहम जो मुते हैं वो रहने वाले हैं बैठक में नहीं एक साइज बोलसी को मंद्दी मिल सकती है इसके अलावा 14-15 एजेंडे हो और शामिल हो जबते हैं और उन एजेंडों में से कई एजेंडे हैं जिन पर अंतिम मोहर लग सकती है अपने आप में काफी एहम यह बैठक मंद्री मंद्ल की बताई जा रही है रवी क्या पंचाय चुनाव को लेकर भी चर्चा हो सकती है यह कि आप कोट की तरफ से तो पंचाय चुनाव कराने का रास्ता साफ हो चुका है पिलकुम उपर देखिए पंचाय चुनाव के लिए इस पर चर्चा हो सकती है और आने वाले को समय में हरियना में पंचाय चुनाव करा जाएंगे अगर आई कॉर्ट की माने तो आई कॉर्ट ने सरकार से यह साफ कर बिया था कि अब सरकार यह वदाए कि वो पंचायज चुनाव कराना जाती है तो इस बैठक में पंचायज चुनाव को लेकर चर्चा जरूर हो सकती है सीम मनोहलाल के लावा इस बैठक में और किन लोगों के शामिल होने की संभावना है रवी शुक्रिया रवी काली रवन आपका तमाम जानकारी के लिए